जोदपूर से ख़बर बिलाडा निवासी अधिवक्ता की हत्या आपको बतादी की सोज़त था नक्षेत्र में एक पुराने तलाब में अधिवक्ता का शफ पाया गया पाली जिले के चामडिया गाव में जली हुई अधिवक्ता की कार यहां पाई गई अधिवक्ता नारायन सिंग राठोर करीब एक किलो सोना पहने रखते थे हमेशा बिलाडा निवासी अधिवक्ता नारायन सिंग राठोर की यहां पर हत्या कर दी गई है अधिवक्ता की जलती हुई गाड़ी का विडियो भी अब सामने आया है बिलाडा निवासी अधिवक्ता की हत्या का ये पूरा मामला अधिवक्ता की जलती हुई विडियो जलती हुई गाड़ी का विडियो यहाँ पर सामने आया है जोदपूर से आपको खबर बता रहे हैं सोजक शेत्र के पुराने तालाब में हैं आप पर अधिवक्ता की लाश पाई कई और इसी खबर पर अधिक अपडेट के लिए वन समरता दयाल सिंग फोल लाइन पर जोड़ चुके हैं वहां के सिसीटीव पुटेज में अधिवक्ता के पाली जिले के सोज़त की तरफ जाते हुए खोदो कुछ मिले थे उसके बाद से वहां तलाश प्की जा रहे थी आश सबेर जो है पाली जीले के चावडिया गाहं में जली हुई भी मिली थी और हाथ बंदों हुएते और बावडी के अंदर लाश मिली थी साथ ही जो शड़क एसो जो त्रोड की वहां पर उनकी गाड़ी भी चलिवी हालत में मिलेती ऐसे मैं साब लगता है कि कहिन के अधिवक्ता की हत्या की गई बताना चाहूँगा कि यह जो नारायन सिंग अधिवक्ता है इनको सोना पेनने का बड़ा सवकता और इनके सरी पे कम किलो एक किलो की लगबग सोना पेने हुए रहते थे ऐसे में लगता है कि लूट पार्ट की गटना के अधिवी उनकी हत्या को अंजाम दिया जा सकता है दियाल एक और चीस आप से जाना चाहूंगी चुकि हत्या की वारदार प्रतम दरश्टिया सामने आ रही है पूरे मामले में तो क्या कहा जा सकता है शक्की जो सुई है फिलहाल किसकी तरफ है परिजनों के हिसाब से परिजनों के और से किया किसी व्यक्ति का नाम है पर बत कर दो